क्या तुम अपनी किसी इच्छा को जल्दी से जल्दी पूरा करना चाहते हो अपनी बाद ब्रह्मान तक अती शीग्र पहुचाना चाहते हो तो आज का यह संदेश तुम्हारे लिए ही है प्रिये उन्यात्माओं आज मैं तुम्हें एक ऐसा सहज और सरल काद बताने जा रहा हूँ जिसके करने से निश्चित ही तुम्हारी वह इच्छा पूरी होगी जिसे तुम सोच रहे हो बस इस कारे को पवित्र रिदय से विश्वास के साथ करना सुनो मैं तुम्हें वह कारे बताता हूँ पांच माई दो हजार तेईस से पहली इस कारे को तुम्हें करना है मित्ती का मठका लेकर उसमें स्वच पीने योग्य पानी भरो फिर उसे किसी ऐसे व्यक्ति को दे दो जिसे उसकी आवशक्ता हो यदि ऐसा करना संभव ना हो तो पानी के कुछ मठके यात्रा के मार्ग में रखवा दो जहां से आते जाते लोग पानी पी सके अपनी समर्थ और शक्ती अनुसार जितना हो सके उतना पानी का दान करो अशुब पक्षियों के लिए जल का पात्र भरके रखो मेरे त्रिये प्रतियेक जीव में ईश्वर तत्व ही विराजमान है जब कोई दूप और गर्मी से पीडित व्यक्ती जल ग्रहन करता है तो स्वभाविक रूप से उसके रिदय में विराजमान ईश्वर जल लखने वाले को आशिरवात देते हैं इस प्रकार इस अवधी में जो जल का दान करेगा वह परमात्मा का सबसे प्रिये बन जाएगा क्योंकि अनिको आत्माई उसे आशिरवात देंगी और परमात्मा की द्रिश्टी में आ जाएगा जल ही जीवन है इसलिए जल का दान जीवन का दान है किन्तु आदोनिक्ता की चका चौंध में इस सहच कारे को करने में लोग संकोच महसूस करते हैं और इसे केवल वही कर पाएगा जिस पर इश्वर की विशेश करपा होगी मेरे प्रिये अपनी किसी भी इच्छा के विशेश में सोचते हुए जल दान का संकल्प करो और जल का दान करो अपनी घर के पास से निकले लोगों को जल दो यदि तुम इस कारे को पांच मई से पहले करते हो तो निश्चित ही तुमारी इच्छा पूरी होगी क्या तुम ये कारे करोगे क्या तुम जल का दान करने को तैयार हो